Hello friend, welcome back to study wire YouTube channel. और ये इन्वायरमेंट का प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन है जो कि सभी एग्ज़ामों के लिए होगा, जैसे MPTET, REET, CTET, HTET, UPTET, Jharkhand TET, Uttarakhand, Chhattisgarh, ये सभी मतलब जितने भी हिंदी भाषी क्षेत्र में या राज्य में टेट का एग्ज़ाम होता है टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए, और उनमें इन्वायरमेंट आता ही आता है, ठीक है। तो उन सभी के लिए आप इसे पढ़ सकते हैं। और इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन तीस रहेंगे और ये तीस के तीस ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि थर्ड टू लेकर एट्थ तक की एन सी ई आर टी की जो बुक है उनसे लिए गए हैं। और ये जितने भी क्वेश्चन हैं या तो प्रीवियस पेपर में आए हुए हैं या इनके आने की संभावनाएं बहुत अधिक है। तो आप इसे अंत तक जरूर देखिए, आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें नई सीखने को मिलेगी और जितना आपने पढ़ रखा होगा एक उसका रिवीजन का एक अच्छा माध्यम भी होगा, ठीक है। तो आइए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो आज के अपने इस लेक्चर का सबसे पहला क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष जैविक कीटनाशक का उत्पादन उत्पादक है, ठीक है। मतलब ये जो चार पौधे दे रखे थे, दे रखे हैं, इनमें से ऐसा कौन सा पौधा है जो जैविक कीटनाशक का उत्पादक करता है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा नीम, सेकंड है देवदार, थर्ड ऑप्शन है चीड़, फोर्थ ऑप्शन है ओक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा राइट आंसर। जो नीम है यह बहुत अच्छी वनस्पति है जो कि भारतीय पर्यावरण के अनुकूल है, ठीक है। और इससे बहुत सारे रोगों के लिए इससे क्या बनाई जाती है, तो औषधि बनाई जाती है, जैसे चर्म रोग हुआ, ठीक है, घावों को भरने के लिए है, ठीक है, मसूड़े दांत आदि को स्वस्थ करने के लिए इससे औषधि बनाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा राइट आंसर और आप सभी लोगों का आंसर इसका राइट भी आया होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यहाँ सेकंड हो जाएगा कि भू पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत खालिस्तान है, ठीक है। और बहुत सिंपल क्वेश्चन है जो कि मैक्सिमम टाइम रिपीट होते रहता है कि भू पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है। तो ऑप्शन नंबर पहला है सूर्य, सेकंड है पृथ्वी, थर्ड ऑप्शन है चंद्रमा और फोर्थ है शुक्र, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा राइट आंसर, सूर्य की भू पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है, तो सूर्य है, ठीक है। जिससे अगर सूर्य नहीं होगा तो सूर्य से आने वाली ऊर्जा जो कि हम ये बोल सकते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो कि पौधे करते हैं और पौधे एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं, तो ये सारी क्रियाएं नहीं हो पाएगी, ठीक है। इसीलिए हम ये बोल सकते हैं कि भू पारिस्थितिकी भू पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत क्या होगा, तो सूर्य होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ पर दे रखा है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक प्राकृतिक वनस्पति मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है, ठीक है। जो यहाँ पर चार आपको ऑप्शन दिए, इसमें से ऐसी कौन सी वनस्पति है जो कि मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है। तो पहला ऑप्शन यहाँ दे रखा है आपको महोगनी, सेकंड ऑप्शन है कैक्टस, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ और फोर्थ फर और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा चंदन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर की जो कैक्टस है, ठीक है।
केक्टस पुष्पक वनस्पतियों का एक वैज्ञानिक फूल है, ठीक है, जो अपने मोटे, ठीक है, अपने मोटे फूले हुए तनों में पानी बटोरकर शुष्क एवं रेगिस्तान पारिस्थितिकी तंत्र में जीवित रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये मैक्सिमम लोगों को तो पता ही था होगा कि जो प्राकृतिक वनस्पति मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है तो क्या, कैक्टस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ यहाँ पर हो जाएगा कि टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है, ठीक है। ये आपने सुना होगा टाइटन जो कि किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है। पहला ऑप्शन है वरुण, सेकंड ऑप्शन है बुध, थर्ड ऑप्शन है शनि और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा शुक्र, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा राइट आंसर, शनि का जो टाइटन है वह शनि का एक उपग्रह है, ठीक है। और हम ये बोल सकते हैं कि अगर हम टोटल उपग्रहों की बात करें तो कुल उपग्रहों में ये दूसरे नंबर का सबसे बड़ा उपग्रह भी है जो कि बुध के आकार का है, कौन, टाइटन। और किसका उपग्रह है तो शनि का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पांचवा यहाँ हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी बायो डीजल की फसल है, ठीक है। जो यहाँ चार ऑप्शन दे रखे हैं, जैसे पहला कपास, सेकंड जेट्रोफा, थर्ड ऑप्शन है गन्ना, फोर्थ है आलू। तो ऐसी कौन सी फसल है जो कि बायोडीजल की फसल है या बायोडीजल के निर्माण में उसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर जेट्रोफा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छठवां कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था, ठीक है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ बयासी, सेकंड ऑप्शन है उन्नीस सौ छियासी, थर्ड ऑप्शन है उन्नीस सौ बयानवे और फोर्थ ऑप्शन है उन्नीस सौ छियानवे, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा राइट आंसर कि भारत सरकार ने पर्यावरण के संरक्षण के लिए एक कानून बनाया था और यह कब पारित किया गया था, तो इसे एक अधिनियम बना दिया गया उन्नीस सौ छियासी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन की भूमंडलीय तापन का कारण है। जो भूमंडली, जो हमारा भूमंडल है वह तापन का मुख्य कारण क्या है वह हमें बताना है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हिम नदी में वृद्धि, सेकंड है कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि, थर्ड ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड में कमी और फोर्थ ऑप्शन है वनों में वृद्धि, ठीक है। तो I hope सभी लोगों ने इसका आंसर सही दिया होगा। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर कि कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि के कारण भूताप भूतापन में वृद्धि हो जाती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठवां यहाँ पर हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, ठीक है। जैसे आपको चार ऑप्शन दिए, इनमें किस वन में या किस क्षेत्र में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, मतलब एक निश्चित क्षेत्र में अधिकतम जीवों की संख्या को जैव विविधता कह सकते हैं, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है शीतोष्ण पर्णपाती वन बायोम, सेकंड ऑप्शन है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन बायोम, थर्ड ऑप्शन है शीतोष्ण घास प्रदेश बायोम और फोर्थ ऑप्शन है सवाना बायोम, ठीक है। तो सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पर पाई जाती है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन, और ये होता कहाँ पर है, तो ये अगर हम पृथ्वी मान ले तो पृथ्वी में ये हो जाएगा इक्वेटर, और इक्वेटर से ऊपर चल जाएंगे हम तीस डिग्री और तीस डिग्री नीचे, तो इस क्षेत्र में क्या होता है कि उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं।
और यहाँ पर तापमान भी अधिक और उष्णता भी अधिक होती है और यहीं पर बारिश भी अधिक होती है और इसी क्षेत्र में जैव विविधता भी अधिक मात्रा में पाई जाती है, ठीक है। इसी आधार पर ऑप्शन नंबर सेकंड है राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर नौवां हो जाएगा कि निम्न में से किस मृदा का निर्माण लावा द्वारा होता है, ठीक है। मतलब ये चार मृदा दी है, काली मिट्टी, ठीक है, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी और लेटराइट मिट्टी। तो ऐसी कौन सी मृदा है जिसका निर्माण लावा के द्वारा हुआ है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड है यहाँ पर राइट आंसर। लावा के द्वारा कौन सी मिट्टी का निर्माण होता है, तो काली मिट्टी का निर्माण होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दसवां यहाँ पर हो जाएगा कि वायुमंडल में कौन सी परत प्रकाश की पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी की सतह पर आने से रोकती है, ठीक है। जो यूवी किरणें होती है तो ऐसी कौन सी सतह, कौन सी परत है पृथ्वी के वायुमंडल में जो कि इन यूवी किरणों को पृथ्वी तक आने में रोकती है। तो पहला ऑप्शन है समताप मंडल, सेकंड ऑप्शन है क्षोभ मंडल, थर्ड ऑप्शन है आयन मंडल और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा मध्य मंडल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर पहला यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर कि जो समताप मंडल, इसी समताप मंडल में पाया जाता है क्या, ओजोन परत। और ओजोन परत क्या करती है, तो पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है और पृथ्वी की सतह पर आने से रोकती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां हो जाएगा और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक है कि गंगा एक्शन प्लान को लाने का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस सुधार हेतु है, ठीक है। जो गंगा एक्शन प्लान लाया गया था तो आपको पता होगा ये राजीव गांधी की सरकार ने लाया था उन्नीस सौ पिचासी में, ठीक है। गंगा एक्शन प्लान कब लाया गया था, तो उन्नीस सौ पिचासी में। और गंगा एक्शन प्लान लाने का मुख्य उद्देश्य क्या था, पहला ऑप्शन है जल की गुणवत्ता, सेकंड ऑप्शन यहाँ है जल का वेग, थर्ड ऑप्शन है जल की प्रचुरता और फोर्थ ऑप्शन है जल का तापमान, ठीक है। तो यहाँ पर जल की गुणवत्ता है। गंगा एक्शन प्लान के अंतर्गत दो नदी को लिया गया था, गंगा और यमुना, और इन मुख्यतः इनकी सफाई के लिए था, ठीक है, कि जल की गुणवत्ता को बढ़ाना है। और ये उन्नीस सौ पचासी में राजीव गांधी की सरकार द्वारा लाया गया था एक्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारहवां मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा ये एमपी वालों के लिए कि मध्य प्रदेश में झीलों का शहर कहा जाता है, ठीक है। झीलों का शहर किसे कहा जाता है एमपी में, तो पहला ऑप्शन है भोपाल, सेकंड ऑप्शन है उज्जैन, थर्ड ऑप्शन है इंदौर और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा ग्वालियर, ठीक है। तो झीलों का शहर किसे कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा राइट आंसर भोपाल को। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरहवा यहाँ पर हो जाएगा कि शिक्षक की सबसे बहुमूल्य निधि है, ठीक है, उनकी जो शिक्षक होते हैं, ठीक है, आप भी कल को शिक्षक बनोगे तो शिक्षक की सबसे बहुमूल्य निधि उसकी क्या है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा सेवा, सेकंड ऑप्शन है वेतन, थर्ड ऑप्शन है गर्व और फोर्थ ऑप्शन है छात्रों का विश्वास, ठीक है। तो आप मुझ पर विश्वास करते हैं तभी ये प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं, इसका मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा राइट आंसर, छात्रों का विश्वास। शिक्षकों की सबसे बहुमूल्य निधि क्या हो जाएगी, तो छात्रों का विश्वास, ऑप्शन नंबर फोर्थ है राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदहवा हो जाएगा कि परिकल्पना को बार-बार परीक्षण करने से गलत नहीं पाया जाता है वो, तो वह है एक, ठीक है। जो परिकल्पना को बार-बार परीक्षण करने से गलत नहीं पाया जाता है तो वह एक है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा सिद्धांत, सेकंड ऑप्शन है कानून, थर्ड यहाँ पर हो जाएगा खोज और फोर्थ ऑप्शन है मूल्य, क्या है, मूल संकल्पना। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर, मूल संकल्पना की परिकल्पना को बार बार, सॉरी ऑप्शन नंबर फर्स्ट है राइट आंसर है ना, सिद्धांत होगा ये कि परिकल्पना को बार बार परीक्षण करने से परिणाम गलत नहीं होता, क्योंकि किसी भी चीज़ को बार बार परीक्षण करने से सिद्धांत में शुद्धता की संभावना अधिक होती है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट है राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा हो जाएगा कि निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त शिक्षण विधि है। ठीक है, जो चार शिक्षण विधि यहाँ दे रखी है, विचार गोष्ठी एवं सूत लेखन, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा सूत लेखन एवं दिया गया कार्य, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा विचार गोष्ठी एवं कार्य योजना, फोर्थ ऑप्शन है व्याख्यान एवं सूत लेखन। ठीक है, तो निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त शिक्षण विधि कौन सी है? तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर कि विचार गोष्ठी एवं कार्य कार्य योजना। ठीक है, शिक्षक शिक्षा के क्षेत्र में सबसे अधिक उपयुक्त शिक्षण विधि यही है, कौन सी? विचार गोष्ठी एवं कार्य योजना। इस इससे शिक्षक शिक्षा के क्षेत्र में गुणवत्ता और सुधार की सुधार में सहायता एवं प्रोत्साहन मिलता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलहवां यहाँ पर हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। ठीक है, जो यहाँ चार गैस दे रखी है आपको, carbon dioxide, nitrous oxide, helium और मीथेन। ठीक है, तो ऐसी कौन सी जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है, मतलब पृथ्वी के तापमान को नहीं बढ़ाती है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा राइट आंसर, हीलियम। ठीक है, ये एक अक्रिय गैस है, नोबल गैस है, गंधहीन स्वादहीन गैस है, परंतु यह पृथ्वी के तापमान को नहीं बढ़ाती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ थर्ड है राइट आंसर, क्योंकि हमसे पूछा ही गया था कि कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो थर्ड होगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर यहाँ सत्रहवां हो जाएगा कि ध्वनि प्रदूषण का तापमान किस इकाई द्वारा किया जाता है। ठीक है, मतलब ध्वनि प्रदूषण का मापन किस इकाई या किस यूनिट द्वारा किया जाता है। तो पहला ऑप्शन है जूल, सेकंड ऑप्शन है डेसिबल, थर्ड ऑप्शन है न्यूटन और फोर्थ ऑप्शन है नैनो इकाई। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर, जो डेसिबल है इसकी सहायता से ध्वनि प्रदूषण का मापन किया जाता है। ठीक है, जो कार्य है वो सॉरी कार्य की इकाई क्या है जूल, और न्यूटन किसकी है तो बल की इकाई हो जाएगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारहवां कि निम्न नदियों में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो चार नदी दे रखी है आपको, ताप्ती, स्वर्णरेखा, नर्मदा और सिंधु। ठीक है, ताप्ती, स्वर्णरेखा, नर्मदा और सिंधु, इसमें से कौन सी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो देखो सबसे पहले तो अगर हम ये देखें तो इस प्रकार से ये एक मैप हो जाएगा अपने इंडिया का। ठीक है, और इसमें अगर हम देखें ठीक है, तो इधर हो जाएगी बंगाल की खाड़ी और इधर हो जाएगा अरब सागर। तो ऐसी कौन सी नदी है जो कि बंगाल की खाड़ी में गिरती है, इधर को गिरती है? तो यहाँ ताप्ती की बात करें तो ये अरब सागर में गिरती है, तो ये आंसर होगा नहीं। नर्मदा भी इधर गिरती है, ये होगा नहीं। सिंधु भी इधर गिरती है, होगा नहीं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड है राइट आंसर, स्वर्ण रेखा नदी। ठीक है, जो स्वर्ण रेखा नदी है ये झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में बहने वाली नदी है जो कि बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है और इसकी लंबाई लगभग है तीन सौ पंचानवे किलोमीटर। याद रखिएगा तीन सौ पंचानवे किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां यहाँ पर हो जाएगा कि निम्न में से किस स्थलाकृति का निर्माण हिमानी द्वारा हुआ है। ठीक है, तो चार ऑप्शन यहाँ आपको दे रखे हैं कि इनमें से कौन सी स्थलाकृति का निर्माण हिमानी द्वारा हुआ है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा लेपिज, सेकंड ऑप्शन है यू आकार की घाटी, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा वी आकार की घाटी और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा जलप्रपात। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड है यहाँ पर राइट आंसर, यू आकार की घाटी। तो यू आकार की घाटी का निर्माण हिमनदों द्वारा होता है और इसका नामकरण अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर यू के द्वारा हुआ है। इसमें, ठीक है, इसमें इस घाटी की आकृति मिलती है। पर्वतीय भागों में हिमनदियों द्वारा बनाई गई घाटी पार्श्ववर्ती और तली अपरदन के कारण सपाट तल वाली एवं चौरस खुली हुई होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीसवा कि अब देखो अच्छा क्वेश्चन है ये भी एक, कि राकेश कक्षा पाँच पर्यावरण विज्ञान शिक्षक द्वारा किए गए दिए गए कार्य को समय से प्रस्तुत नहीं करता। मतलब राकेश एक छात्र है जो कि एक पर्यावरण विज्ञान के शिक्षक द्वारा किए गए कार्य को राकेश क्या करता है, समय पर प्रस्तुत नहीं करता है। अतः सबसे उपयुक्त सुधारा सुधारात्मक उपाय क्या होगा। ठीक है, तो एक छात्र है जो कि कार्य नहीं कर पा रहा है, जो भी होमवर्क उसे दिया जा रहा है शिक्षक के द्वारा, तो उसके लिए आप क्या करोगे। पहला ऑप्शन है प्रधान अध्यापक की जानकारी में लाना, सेकंड ऑप्शन है खेल की कक्षा में जाने पर प्रतिबंध लगाना, थर्ड ऑप्शन है उनकी गलतियों के कारणों को जानकर उसे सही मार्गदर्शन देना और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा उनकी अनियमितताओं की लिखित जानकारी माता-पिता को देना। ठीक है, तो देखो ऑप्शन नंबर सी यहाँ राइट आंसर कि उनकी अनियमितता मतलब वो जो कार्य नहीं कर रहे उनके अनियमितता के कारण को जानकर उसे सही मार्गदर्शन दिया जाएगा, किसे, तो राकेश को। अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां यहाँ पर हो जाएगा कि ग्रीन मफलर संबंधित है। एक अच्छा खासा क्वेश्चन है कि जो ग्रीन मफलर है वह किससे संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर पहला है मृदा अपरदन से, सेकंड ऑप्शन है वायु प्रदूषण से, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा ध्वनि प्रदूषण से और फोर्थ ऑप्शन है जल प्रदूषण से। तो जो ग्रीन मफलर है वो किससे संबंधित है, तो ध्वनि प्रदूषण से, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, और कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो रही होगी इस क्वेश्चन में, तो ऐसा कुछ है कि ब्रिटेन में क्या होता है, यूरोपीय कंट्री में जहाँ अधिक ध्वनि प्रदूषण फैलती है, तो अधिक ध्वनि प्रदूषण फैलने के कारण क्या करते हैं, रोड के दोनों ओर पेड़ लगा दिए जाते हैं। मतलब ये एक रोड है तो इसके दोनों ओर क्या लगा देंगे, ऐसे पेड़ लगा देंगे, जिससे क्या होगा, जो भी ध्वनि उत्पन्न होगी वो इन ग्रीन पौधों के द्वारा अवशोषित कर ली जाएगी और ध्वनि प्रदूषण में क्या आएगी, कमी आएगी। तो ग्रीन मफलर इस प्रकार ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है, ठीक है। और इसका सबसे पहले प्रैक्टिकल की अगर बात की जाए तो इंग्लैंड में किया गया था। क्वेश्चन नंबर बाईसवां हो जाएगा कि निम्न में से कौन सा सागर यूरोप को अफ्रीका से अलग करता है, ठीक है। यहाँ चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, लाल सागर, काला सागर, अरब सागर और भूमध्य सागर। तो ऐसा कौन सा सागर है जो कि यूरोप को अफ्रीका से अलग करता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर फोर्थ हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। जो भूमध्य सागर है वह क्या करता है, अफ्रीका को, ठीक है, अफ्रीका को किससे, यूरोप से अलग करता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईसवा हो जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है। और आप अगर टीईटी का पेपर दे रहे हैं इसका मतलब आपको ये पता ही होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इसका राइट आंसर कि 16 सितंबर को मनाया जाता है क्या, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस। अगला क्वेश्चन नंबर चौबीसवां देखते हैं कि किस खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी, सॉरी, किस खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी होते हैं, ठीक है। मतलब ये जो चार श्रृंखला दे रखी है, प्राथमिक उत्पादक, सेकंड है प्राथमिक उपभोक्ता, सेकंड है द्वितीयक उपभोक्ता और फोर्थ ऑप्शन है अपघटन करता। तो किस खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी होते हैं वो पूछा है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा राइट आंसर। प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं उसमें शाकाहारी जीव आते हैं, ठीक है, जो कि किनका भक्षण करते हैं, तो पौधे और मिट्टी खाकर जो जीते हैं उसे प्राथमिक उपभोक्ता कहा जाता है और ये शुद्ध शाकाहारी होते हैं, जैसे खरगोश, घोड़ा, बकरी आदि। क्वेश्चन नंबर पच्चीसवां यहाँ हो जाएगा कि पारिस्थितिकी तंत्र के तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं, ठीक है। पारिस्थितिकी तंत्र जो होते हैं के तत्वों के चक्रण को क्या कहा जाता है, तो पहला ऑप्शन है रासायनिक चक्र, सेकंड है जैव भू रासायनिक चक्र, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा भूगर्भिक चक्र और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा भू रासायनिक चक्र, ठीक है। तो पारिस्थितिकी तंत्र के तत्वों के चक्रण को क्या कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा राइट आंसर, जैव भू रासायनिक चक्र। अगला क्वेश्चन नंबर छब्बीसवां कि निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है, ठीक है। ऐसा कौन सा जो कारक है या फिर इनमें से कौन सा ईंधन है जो कि न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है, तो पहला ऑप्शन है डीजल, सेकंड है पेट्रोल, थर्ड ऑप्शन है हाइड्रोजन और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा कोयला, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है राइट आंसर की जो हाइड्रोजन है वह न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईसवां यहाँ पर हो जाएगा कि संकटग्रस्त जंतु दैत्यकार पांडा पाया जाता है, ठीक है। यहाँ पर दैत्यकार पांडा की बात होती हो रही है कि पांडा कहाँ पर पाया जाता है, तो पहला ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया में, सेकंड है भारत में, थर्ड ऑप्शन है चीन में और फोर्थ ऑप्शन है ब्राजील में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड है यहाँ राइट आंसर कि चीन पांडा के लिए एक अनुकूल क्षेत्र है और जो ये पांडा है यह बांस के जंगलों में पाया जाता है और बांस को खाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवां देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस गैस के कारण भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, और ये एक सिंपलेस्ट क्वेश्चन हो जाएगा जो कि इन्वायरमेंट में अधिकतर सभी लोगों को पता होता है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सेकंड है कार्बन डाइऑक्साइड, थर्ड ऑप्शन है नाइट्रस ऑक्साइड और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनेट। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा राइट आंसर मिथाइल आइसोसाइनेट, ठीक है। और ये कब हुआ था भोपाल गैस त्रासदी, तो तीन से चार दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां हो जाएगा कि किस देश में क्रिसमस का त्यौहार गर्मियों में मनाया जाता है, ठीक है। मतलब देखो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऐसा कौन सा देश है जहाँ क्रिसमस का त्यौहार गर्मियों में मनाया जाता है? तो भारत में तो इतना पता है कि ठंडी में मनाया जाता है, तो ये तो आंसर हो नहीं सकता। उसी प्रकार अगर हम पृथ्वी की बात करें तो ये हो जाएगा इक्वेटर। तो जो भी देश इधर उत्तरी ध्रुव की ओर आते हैं उनमें ठंडी में मनाया जाता है और इधर मनाया जाता है कब? गर्मी में। तो इधर आता है कौन? ऑस्ट्रेलिया। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर कि ऑस्ट्रेलिया में जब हमारे यहाँ ठंडी पड़ रही होती है, मतलब उत्तरी ध्रुव या फिर उत्तरी गोलार्ध में, पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में जब ठंड पड़ रही होती है तब दक्षिणी गोलार्ध में क्या होती है? गर्मी। और गर्मी कब आती है? तो यहाँ जब क्रिसमस डे मनाया जाता है पच्चीस दिसंबर को, तब ऑस्ट्रेलिया में गर्मी हो रही होती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड है यहाँ राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर तीसवा यहाँ पर हो जाएगा कि गिर वन्यजीव अभ्यारण्य निम्न में से किस वन्य जीव का संरक्षक करता है, ठीक है। तो जो गिर वन्य जीव अभ्यारण्य है कहाँ पर? गुजरात में। और एक इसके संरक्षक के लिए बनाया गया है तो शेरों के लिए। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा राइट आंसर। यहाँ पर एशियाई शेर मिलते हैं। तो इस लेक्चर में इतना ही, अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी। लेक्चर अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें, और फर्स्ट टाइम चैनल पे आ रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।